गमंड ना करो अपने रूप और रुपय का त्योंकि मोड को उसके पंखो का बोज ही उचा उर्ने नहीं देता हमारी ही करनी हमें ही दिखाता है समय का चक्र जब घूम घूम कर आता है इंसानियत टैक्स फ्री होती है अगर कहीं इंसानियत दिखाने का मौका मिले तो मौका मत छोड़ियेगा आदत थी रिस्तों में दूद सक्कर की तरह घुल मिल जाने की याद ही नहीं रहा कि जमाना तो सुगर फ्री हो गया है पड़वाह मत करो कि लोग क्या कहते हैं तुम्हारे घर के खर्चे लोग नहीं तुम खुद उठाते हो खेल तो चलता ही रहेगा सवाल या है कि जीवन तुम से खेल रहा है या तुम जीवन से हम अपने जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती उन लोगों को अहमियत दे कर करते हैं जिनकी जिन्दगी में हमारी कोई अहमियत ही नहीं होती जीवन से बड़ा कोई विद्यालय नहीं, कठिनाईयों से बढ़कर कोई परिक्षा नहीं और समय से बड़ा कोई शिक्षट नहीं अगर रिष्टा रखना हो तो अच्छाईयां बया करते रहो और अगर खत्म करना हो तो सच्छाईयां बया कर दो आशु तब नहीं निकलते जब हम किसी को याद करते हैं अपटी और आपसे जलने वाले लोगों के सामने कभी भी अपनी उपलब्दियों का बखान नहीं करना चाहिए लोग हमें अपने फुर्सत में याद करते हैं और हम उन्हें अपना खास होने की गलती पाल बैठते हैं वक्त पर भी छोड़ देने चाहिए कुछ उल्जनों के हल बेसक जवाब देर से मिलेंगे पर ला जवाब मिलेंगे अगर जिन्दगी में कुछ बनना चाहते हो तो मतलबी लोगों को फोन से ही नहीं जिन्दगी से भी ब्लॉक कर दो कितने अजीब होते हैं लोग गलत सावित होने पर भी माफी नहीं मांगते बलकि आपको गलत सावित करने में अपनी पूरी ताकत जोग देते हैं किसी के लिए कभी खुली किताब मत बनो टाइम पास का दोड़ है पढ़कर फेक दिये जाओगे मढ़म के लालच में अपनी दुखती रग का पता लोगों को देना आपके बेवकूफी की आखड़ है यू असर डाला है मतलवी लोगों ने दुनिया पर सलाम भी करो तो लोग समझते हैं कि जरूर कोई काम होगा वो बुलंदी भी किस काम की जनाब जहां इंसान चड़े और इंसानियत ही उतर जाए अपनों को ही गिरा दिया करते हैं कुछ लोग खुद को गैरों की नजरों में उठाने के लिए गीता में लिखा है सरीर मर जाता है लेकिन आत्मा जिवित रहती है पर आज की हकीकत यह है कि सरीर जिन्दा है पर आत्माय मर चुकी है जमाना उस मोर पर आप हुचा है आप जिस इनसान की दिल से मदद करने की सोचो वही इनसान पीछे से वार कर देता है दुनिया बड़ी अजीब है दोस्त यहां अच्छे लोगों को धोका और बुड़े लोगों को मौका हरकोई देता है अगर एक बार किसी ने आपका भरोसा तोड़ दिया फिर बात तो होगी पर पहले जैसी बात नहीं होगी सब कुछ महंगा हो गया है लेकिन माचिस आज भी एक रुपे पर रुकी है याद रखिये आग लगाने वालों की किमत कभी नहीं बढ़ती है फोर कर जाने वालों ने इतना जरूर सिखा दिया कि आने वालों पर भरोसा जरा सोच समझ कर करना चाहिए जब गिराने वाले अपने हो तो संभलने में थोड़ा समय तो लगी जाता है फुर्शत नहीं जिनको खुद से मेरी उदासी का सबब पूछते हैं हम सामने थे तो देखा नहीं मेरे जाने के बाद मेरा अक्स ढूंडते हैं सबसे खतरनाक आदत है सक करने की आदत ये किसी भी अच्छे रिष्टे को बरबाद कर देती है लोग जरूरत के मुताबिक हमारा इस्तिमाल करते हैं और हम यह सोचते हैं कि लोग हमें पसंद करते हैं नाराज ना होना कभी यह सोचकर कि काम मेरा और नाम किसी और का हो रहा है यहां सदियों से जलते तो घी और रूई है पर लोग कहते हैं कि दिया जल रहा है कुछ दुख, कुछ ठोकड़े, कुछ दर्द उधार देती है कभी कभी जिन्दगी मौत आने से पहले ही मार देती है कोई भी इंसान खुद को बदलना नहीं चाहता किसी को प्यार तो किसी को नफरत बदल देती है सहने वाला ही जानता है कि वह किस तकलीफ में है दुनिया वाले तो सिर्फ उसकी बाहर की हसी देखते है मैंने सबसे ज्यादा धोखा अपनी अच्छाईयों से खाया है सामने वाले को वैसा ही मान लिया जैसा वो दिखा लेकिन बाद में पता चला कि यहां लोग रावन से भी ज्यादा चेहरे लिए फिरते हैं एक ही इंसान से मुहबबत हो तो मंजिल मिल ही जाती है भटक जाते हैं वो लोग जिनकी मुहबबते हजार होती है सच्चे साथ देने वालों की बस एक ही निसानी है कि वो जिक्र नहीं करते हमेशा फिक्र किया करते है किसी का मैसेज ना आना भी एक मैसेज है कि अब उनके दिल में हमारे लिए कोई जगा नहीं है जूट बोल कर तो मैं भी दड़िया पार कर जाता पर डुबो दिया मुझे सच बोलने की आदत ने जिस आदमी के पास एक चेहरा होता है उसे कभी तनाव नहीं होता तनाव सदा उसे होता है जिसे बार बार चेहरे बदलने परते हैं